Hello students, how are you? I hope you all will be fine at your home. Stay home and stay safe. Class third subject English chapter number 12. Chapter name क्या है अपना? Chhatrapati Shivaji. Let read the story. चलिए स्टोरी को रीड करते हैं। On the occasion of Ramnavami, यानी रामनवमी के अवसर पर Samarth Guru Ramdas went to the palace. जो समर्थ गुरु रामदास हैं वो कहाँ गए? महल में गए। पैलेस क्या होता है? महल। एक जो पैलेस होता है वो होता है स्थान, वो पी एल एस ई होता है। ये वाला जो पैलेस है यहाँ पे, ये इसका वर्ड मीनिंग होता है महल। ऑन that day यानी उसी दिन, Shivaji and Ramdas saw each other for the first time, यानी उसी दिन शिवाजी और रामदास जी ने एक दूसरे को पहली बार देखा। ईच अदर यानी एक दूसरे को। ये देखिए पिक्चर में ये शिवाजी हैं और ये कौन है? गुरु रामदास जी हैं। Though just a boy how majestic he looks. अब ये देखिए ये क्या बोल रहे हैं या सोच रहे हैं। जस्ट ए बॉय यानी जो शिवाजी हैं वो क्या है? जस्ट ए बॉय यानी एक लड़के के जैसे दिखते हैं। मजेस्टिक ही लुक्स, मजेस्टिक यानी शानदार, और कितने शानदार दिखाई देते हैं। Shivaji too had heard a lot about Ramdas. Shivaji ने भी, हियर्ड मतलब सुनना, अबाउट यानी बारे में, लोट यानी बहुत ज़्यादा। शिवाजी ने भी रामदास जी के बारे में बहुत कुछ सुना हुआ था। I always wish to see see him. Shivaji है ये क्या सोच रहे हैं अब, यानी मेरी हमेशा से इच्छा थी कि मैं उनको देखूं। किसको देखूं? गुरु रामदास जी को। विश यानी इच्छा रखना। Please accept me as your disciple soon, यानी जल्द ही। जो शिवाजी हैं वो रामदास जी से क्या कहते हैं? Please accept me as your disciple. Disciple यानी शिष्य या अनुयायी, एक्सेप्ट यानी स्वीकार करना। कृपया मुझे अपने शिष्य या अनुयायी के रूप में स्वीकार कीजिए। I am happy. Ramdas ji क्या कह रहे हैं? I am happy यानी मैं बहुत खुश हूँ। Thus Shivaji become his disciple, यानी जल्द ही शिवाजी क्या बन गए? उसके डिसिपल बन गए, यानी शिष्य बन गए। किसके? रामदास जी के। God bless you my son, भगवान तुम्हें आशीर्वाद दे मेरे बच्चे या माई सन। ये देखिए ये शिवाजी हैं और ये रामदास जी हैं। You should bring all the people together, तुम्हें लोगों को एक साथ लाना चाहिए। ये क्या कर रहे हैं? इसको एडवाइस दे रहे हैं। किसको? शिवाजी को। You should rule as a just a king, आप तुम्हें शासन करना चाहिए एक राजा की तरह। रूल यानी शासन करना। एज you command, अब ये क्या करें? एज you command यानी जैसा आपका आदेश या जैसी आपकी आज्ञा। डेज पास यानी दिन गुजरते गए। वन डे एक दिन। व्हाट्स it, यह क्या है? Your guru is not well, he told me to inform you. ये देखिए ये है कौन? ये जो रामदास जी के पास से कोई आया है, किसको इन्फॉर्म करने? शिवाजी को इन्फॉर्म करने के लिए। किस लिए? Your guru is not well यानी तुम्हारे जो गुरु हैं रामदास जी, वो उनकी तबीयत है वो ठीक नहीं है, यानी वो not well यानी वो सही अच्छे नहीं है, स्वस्थ नहीं है। उन्होंने मुझे कहा, he told me to inform you, तुम्हें सूचित करने के लिए।
That very moment Shivaji went to his guru, यानी जल्द ही, उसी क्षण या जल्द ही शिवाजी है वो अपने गुरु के पास चले गए। Swami ji command me what should I do Swami ji command यानी कि आदेश देना, मुझे आदेश दीजिए कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। Shiva no medicine can treat me Shiva medicine यानी दवाई दवाई मेरा इलाज नहीं कर सकती, ट्रीट यानी इलाज करना। I need the milk of a tigress मुझे एक शेरनी या बाघिन के दूध की आवश्यकता है। I will be well only if I have it मैं तभी स्वस्थ हो सकता हूँ जब मैं इसे प्राप्त करूँ, यानी जब मैं ये जो टाइग्रेस का मिल्क है वो मुझे मिल जाए। देखिए शिवाजी क्या कह रहे हैं, ओह I will get it to you soon soon मतलब जल्दी, मैं इसे आपके लिए जल्द ही लेकर आऊँगा। At once Shiva Shivaji went to the forest उसी समय शिवाजी हैं वो कहाँ चले गए? फॉरेस्ट यानी जंगल जंगल में चले गए। So many tigress are here यानी बहुत सारे टाइगर्स हैं यहाँ पे, यानी बहुत सारे जो चीता हैं वो यहाँ पे हैं। ये देखिए फॉरेस्ट में जो है अपने को पिक्चर दिख रही है ना, रोर यानी दहाड़ना, जो टाइगर हैं वो सब क्या कर रहे हैं? दहाड़ रहे हैं। ऑल टाइगर सभी टाइगर हैं, नॉट ए सिंगल टाइग्रेस, एक भी शेरनी या एक भी बाघिन नहीं है इनमें से। फ्रेथर अहेड, तभी सामने, अहेड मतलब सामने। आह देखिए पिक्चर में देख रहे हैं ये इधर ये टाइग्रेस है जो अपने बच्चों को क्या कर रही है, फीड करा रही है। और जैसे ही शिवाजी इनको देखता है बोलता है आह Shivaji saw a tigress feeding her children. Shivaji क्या देखता है, जो टाइग्रेस है यानी जो शेरनी जो बाघिन है वो क्या कर रही है, अपने बच्चों को दूध पिला रही है, फीडिंग यानी दूध पिलाना। आई मस्ट बी क्विक, मुझे जल्दी करनी चाहिए, क्विक यानी जल्दी। अभी देखिए दिख रहा है ना पिक्चर में, इसको क्या करेगा, रस्सी से इसको टाइटली बाँध देगा और फिर इसका दूध निकालेगा। With little effort Shivaji tied up the tigress and milked it, यानी थोड़े से प्रयास के बाद, थोड़ी सी मुश्किल के बाद शिवाजी टाइड अप यानी बांधना, टाइग्रेस को क्या करता है, बाँध देता है और इसका दूध है वो प्राप्त कर लेता है। He then return to Ramdas, और रिटर्न यानी लौटना, और फिर वह रामदास जी के पास लौट आता है। Guruji I have brought the milk of the tigress, मैं क्या लाया हूँ, टाइग्रेस का मिल्क है वो ले आया हूँ। Son I am not sick, अब ये क्या कह रहा है, बेटा आई एम नॉट सिक, मैं बीमार नहीं हूँ। I was just testing you, मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था। I am pleased with your courage and obedience towards me, pleased यानी खुश होना, मैं खुश हूँ तुम्हारे साहस और तुम्हारी मेरे प्रति जो तुम्हारी आज्ञाकारिता है, ओबीडियंस यानी आज्ञाकारिता, उससे मैं खुश हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, ये जो अपना चैप्टर है ये कंप्लीट हो चुका है। इसका बुक मैटर और क्वेश्चन आंसर अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक आप इस स्टोरी को अच्छे से रीड करें। Thank you.